हेलो स्टुडेंट्स विडियो में हम लोग टी एस एलियट के लाइफ और वर्क्स को डिसकस करेंगे उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं और आपको इंग्लिस लिट्रेचर की प्रिपेरिशन करने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें एक अनॉंस्मेंट भी करना है कि आपको अगर अपने एक्जामिनीशन में अच्छे मार्क्स गेन करने हैं और अपने ओनर्स पेपर की तैयारी बहुत ही अच्छे से करनी है ठीक है अपने तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है अप सेंपल नोट्स भी वहां से अक्सिस कर सकते हो आपने नोट्स के सेंपल से देख सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो आप उसको पिरमतर करना ना धरोज़ आपके आपके सारे निरे अब करना यह तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हैल्पूल होगा वापस आते हैं अपने वीडियो पर और सबसे पहले देख लेते हैं कि टीस एलिएट कौन थे who is T.S. Eliot T.S. Eliot was renowned American born British poet T.S. Eliot कौन थे एक poet थे सबसे पहले playwright थे और essayist थे ठीक है poet playwright और essayist थे और एक literary critic भी थे उनका जो जन्म हुआ था वो America में हुआ था लेकिन बाद में उन्होंने British citizenship ले ली थी जिसके बाद वो एक British poet बन गए ठीक है अब इनके बारे में कुछ और जानकारिये हैं जो कि आपके exam point of view से बहुत ही ज्यादा important है चलिए उनको देख लेते हैं सबसे पहले देख लेते हैं life and works को तो Thomas Stern Elliot यानि जो उनका पूरा नाम था वो क्या था तो अब जो आपको दियान में रखना है और बर्थ प्लेस दियान में रखना है उनका जन्म कहा हुआ था United State के Missouri City में हुआ था और बर्थ येर की अगर बात करें 1888 उनका बर्थ येर था दोनों important है objective questions और MCQs जो होते हैं इससे पूछे जाते हैं examination में उसकी बात क्या है Elliot grew up in a prominent and intellectually inclined family ठीक है मतलब इतना समझ लीजी कि उनका जो family था एक literate family था एक पढ़ाली का परिवार था और well-to-do family से वो बिलॉंग करते थे at school he was considered a brilliant student और school पर अगर बात करें तो T.S. Elliot को एक brilliant student की रूप में देखा जाता था he attended Harvard University in 1906 where he excelled academically and became interested in literature, philosophy and European literature उन्होंने Harvard University को 1906 में join किया था जहांपर उन्होंने अपने academics को excel किया और उसके साथ interested हो गए किसी में तो literature को लेकर interested हो गए उनको literature में interest आने लगा था philosophy में और European culture जो होता है मतलब बोले तो Britain का जो culture होता है उनमें उनको बहुत ही ज्यादा interest आने लगा था after completing his undergraduate studies in 1909 वहाँ पर join करते हैं 1906 में और वहाँ पर उन्होंने अपना undergraduate graduation complete कर लिया था 1909 में he pursued a master degree at Harvard and later attended the sorban in parish सबसे पहले हो क्या करते हैं कि अपना undergraduate complete करते हैं Harvard University से उसके बाद वहाँ से master's की degree करते हैं और उसके बाद Sorban University पेरिस में जो की है वहाँ पर अपनी पढ़ाई को complete करते हैं in 1912 he was appointed as an assistant at Harvard 1912 में क्या होता है उनको assistant के तोड़ पर hire कर लिया जाता है Harvard University के अंदर ही but he was already under the influence of symbolist लेकिन उनका मन नहीं था जाब करने का क्योंकि वो पहले से ही किसी के influence में आ गए थे किसी के प्रभाव में आ गए थे तो वो कौन थे वो symbolist थे मतलब जो French writer का group था उनकी प्रभाव में आ गए थे symbolist कौन थे इस पे भी हम एक separate video जरूर लेकर आएंगे and had started writing poems in the manner of Jules Leffors Jules Leffors के manners में के तोड़ तरीके पे किनक्से कदम पर उनने poems को लिखना सुरू भी कर दिया था ठीक है इसलिए उन्होंने Harvard में as an assistant काम नहीं किया objective point of view से देखें तो उनके father का नाम Henry Ware Elliot था और उनकी mother का नाम Charlotte Stearn था यानि उनका पूरा नाम था Thomas Stearn Elliot इसमें Stearns और Elliot ये उनकी father और mother यानि उनके parents के नाम से लिया गया था अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उनकी बारे में क्या कुछ special है तो in 1914 ठीक है went to England whereby gradual process he settled down 1914 में वो England जाते हैं जहाँ पर वो gradual process का मतलब होता है समय के साथ समय गुजरते गया वक्त गुजरते गया वहाँ पर वो settle हो गया वहाँ पर वो बस गय एक तरह से वहाँ पर उन्होंने शादी करी and became a British citizen British citizenship उन्होंने कबले 1927 मतलब लगबग 13 साल के बाद उनको British citizenship याने की British जो नागरिकता होती है उन्हें मिल चुकी थी और एक और बात आपको याद रखनी है उन्होंने दो साधियां करी थी ठीक है पहली वाइफ जो उनकी थी उनकी death हो जाती है death नहीं होती वो separate हो जाते हैं उनसे अलग हो जाते हैं क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा बीमार रहती है और दूसरी जो वाइफ होती है उनके साथ वो last breathe याने की अन्तिम सांस तक रहते हैं in 1915 he is the love song of J. Alfred Prufrock यानि उनका जो पहला एक था पोल सकते हैं book first major work था उनका love song of J. Alfred Prufrock वो published वा था 1915 में ठीक है it was his first major work उसकी बाद in 1917 he became the editor of egoist वो as an editor काम करते हैं 1917 में egoist एक magazine था ठीक है लंदन literary magazine जो की लंदन में लंदन का एक magazine company था literary था यानि कि वहाँ पर साहिती कारी होते थे और उसे जुड़े हुए newses या फिर जो भी magazine में होते हैं articles उसमें डाले जाते थे वहाँ पर उन्होंने एडिटर के तौर पर काम किया and in the same year और उसी साल he also worked as a clerk at a bank in London और वो लंदन में एक बैंक में clerk के तौर पर भी काम करते हैं उसी साल ठीक है in 1917 he had his first book of poems 1917 में क्या होता है उनका first book जो है poems का Rufrock and other observations इसको published किया गया था ठीक है it received good reviews बहुत ही अच्छा review मिला लोगों का and established him as one of the leading poet of the time और उनको क्या किया एक leading point यानि एक प्रमुख कभी के तौर पर लोगों के बीच में established किया और उनकी पहचान बन गई after this many of his major works such as the wasteland, tradition and individual talent etc. published मतलब इस work के बाद उनके बहुत सारे major works published हुए जैसे the wasteland जो की बहुत ही famous है tradition and the individual talent जो की critical work है उनका यह सारे publish हुए, आपको यहाँ पर ध्यान डखना है जो भी works है मैंने उसके सामने उसका publishing year लिखा हुआ है यह भी आपको ध्यान में रखना है जब आप notes बनाओगे या फिर जब आप इस PDF को मेरे telegram channel से जाकर download करोगे तो आपको इन सारी चीजों को highlight करके रखना है इससे भी questions बनते हैं ठीक है इससे questions हो सकता है कि उन्होंने British citizenship कब ली 1927 में उनका जो पहला major work था वो कब published हुआ था 1915 में क्या नाम था उसका The Love Song of J. Alfred Prufrock और उसके बाद उनका first जो poem का collection था वो कब published हुआ तो 1917 में हुआ था और उसके बाद Wasteland कब published हुआ 1922 में Tradition and Individual Talent जो है कब published हुआ 1919 में हुआ ये सारे points आपको दिहान में रखने है In 1948, he received the Nobel Prize in Literature 1948 जो था एक ऐसा साल आया था जब दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित प्राइज जो होता है Nobel Prize उन्हें Literature की फिल्ड में दिया गया For his outstanding contribution to modern poetry क्यों दिया गया क्योंकि उन्होंने modern poetry यानि आधुनिक जो poetry होता है उसके फिल्ड में बहुत ही बढ़िया outstanding contribution दिया था अपना योगदान दिया था उसके लिए उनको Nobel Prize in Literature 1948 में दिया गया था उसके बाद in the same year he was awarded with order of merit order of merit British monarch उस टाइम monarchy rule system चल रहा था British में तो उनको British monarchs के दौरा order of merit से भी सम्मानित किया गया awarded हुए वो and in 1964 he received presidential medal of freedom from USA government और USA government से 1964 में presidential medal of freedom जो की I think एक बहुत ही प्रतिष्ठित प्रसकार होता है USA का उससे भी इने awarded किया गया था on 4th of January 1965 Elliot died at his home in London London में अपने घर पर उनकी मौत हो जाती है केटेगरी वाइस करके उनके अगर poetry की बात करें poetry के field में भी उनका बहुत ही बढ़िया contribution था और इसी के लिए उनको Nobel Prize भी दिया गया था तो the love song of J. Alfred Prufrock जो 1915 में publish किया गया था यह उनका पहला poetry collection था the wasteland second 1922 में उसके बाद the hollow man 1925 में इसी तरह के और जितरे पी उनके works हैं यह अलग-अलग years में publish किया गया और यह उनके major works consider कि राते हैं poetry के field में उसके बाद फिर plays के अगर बात करें तो यह उनके plays major plays के list है murder in the cathedral, the family reunion, the cocktail party, the confidential clerk, the elder status man यह सारे उनके major works है plays यानि कि as a playwright उन्होंने यह सारे works लिखे हुए थे और literary criticism ठीक है जिनके लिए उनको बहुत ही ज्यादा prefer किया जाता है literary criticism की field में और essays की field में तो उनमे जो major works थे उनके वो यह चार थे ठीक है उनके works बहुत सारे हैं लेकिल major works का मतलब मुख्य जो रचनाए थी उनकी वो यह सारे हैं the sacred wood essays on poetry and criticism 1920 में published हुआ था उसी तरह tradition and the individual talent 1919 में published किया गया था और यह other two works हैं उनके तो students जितने भी चीजें थी जो की बहुत ही important है exam point of view से और ऐसे भी आपको जाना चाहिए उनके major works से लेकर उनके life के बारे में मैंने सारी चीजें डिसकस कर ली है इस वीडियो में फिर भी कोई doubt है तो आप comment में जरूर लिखिएगा और आज की वीडिय के साथ तब तक के लिए keep learning English और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देजिएगा